21 जुलाई आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन बस घर के इस कोने में रख देना एक रुपए का सिक्का। भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा आपका घर। आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। एक ही दिन के उपाय से बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, सनातन धर्म में एक वर्ष में बारह पूर्णिमा तिथि पड़ती है, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा विशेष और खास महत्व आषाढ़ पूर्णिमा तिथि का होता है, क्योंकि दोस्तों आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन सावन के पवित्र महीने का शुभ मुहूर्त शुरू हो जाता है। यह वही दिन होता है जिस दिन मुहूर्त खत्म होने पर भगवान विष्णु जी निद्रा अवस्था में चले जाते हैं और पूरी धरती का कार्यभार भगवान भोलेनाथ जी संभालना शुरू कर देते हैं। वेद पुराणों में, शास्त्रों में वर्णित है कि आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन, जिस दिन भगवान विष्णु जी निद्रा अवस्था में जाते हैं, उससे पहले अगर आप विधि विधान से शास्त्रों के अनुसार उनके सामने कोई भी उपाय, पूजा पाठ करेंगे तो तुरंत ही आपको भगवान विष्णु जी अपना आशीर्वाद और वरदान एक साथ दे देंगे। दोस्तों, आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी की विधि विधान से पूजा पाठ की जाती है। दूसरी तरफ हिंदू पंचांग में बताया जा रहा है कि 21 जुलाई को पड़ने वाली आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन 24 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं, जिसमें महालक्ष्मी योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग, बृहस्पति योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है। और यह पूर्णिमा तिथि अपने आप में एक विशेष और खास महत्व रखेगी, जिस दिन की गई पूजा साधना क्रिया खाली जा ही नहीं सकती। ऐसी पूर्णिमा तिथि का समय पूरे 122 वर्षों बाद आया है। दोस्तों, इस पूर्णिमा तिथि का न केवल पूरी दुनिया के तांत्रिक बल्कि ज्योतिष पंडित एस्ट्रोलॉजर भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। और इस दिन अगर आप ब्रह्मा मुहूर्त में सोकर उठते हैं, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान करते हैं, पूरे दिन का व्रत रखते हैं, तो साक्षात आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद एक साथ प्राप्त होगा। लेकिन किसी कारणवश अगर आप 21 जुलाई आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन ब्रह्मा मुहूर्त में सोकर नहीं उठ सकते हैं, किसी पवित्र नदी में जाकर स्नान नहीं कर सकते हैं, पूरे दिन का व्रत नहीं रख सकते हैं, लेकिन इस दिन अगर आप चुपचाप एक रुपए के सिक्के का उपाय ज्योतिष शास्त्र तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लेते हैं, जिसकी सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको एक एक करके देने जा रहे हैं, तो सिर्फ इतना ही उपाय करने से भगवान विष्णु जी की कृपा से आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपके राहुकेतु की दशा अच्छी हो जाएगी। आप अपने जीवन में जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा, क्योंकि एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य का राहुकेतु का नियंत्रण भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है। दूसरी तरफ इस उपाय को करने के बाद माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी और मानकर चलिए दोस्तों, आने वाला समय आपका बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा।
अब आप सोच रहे होंगे कि रुपए के सिक्के का उपाय करके आपको माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है। तो दोस्तों, आपने देखा होगा, जब भी आपके घर पर दिवाली की पूजा होती है, धनतेरस की पूजा होती है या माता लक्ष्मी जी की कोई भी पूजा पाठ को आयोजित आपके घर पर किया जाता है, तो हमेशा माता लक्ष्मी जी की पूजा को एक रुपए के सिक्के को रखकर ही पूजा को शुरू किया जाता है। क्योंकि दोस्तों, शास्त्रों में लिखा हुआ है कि माता लक्ष्मी जी की पूजा में अगर मुद्रा का पहला सिक्का इस्तेमाल किया जाए तो वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। दूसरी तरफ जो एक रुपए का सिक्का होता है वह बृहस्पति ग्रह का कारक होता है। बृहस्पति ग्रह जो होता है वह एक व्यक्ति के भाग्य, राहुकेतु और नवग्रह से जुड़ा होता है और बृहस्पति ग्रह का जो नियंत्रण होता है वह भगवान विष्णु जी के हाथों में होता है। यानी कि दोस्तों, बस आपको 21 जुलाई आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन चुपचाप एक रुपए के सिक्के का उपाय तंत्र शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार करना है, जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। और मानकर चलिए, तुरंत ही आपको भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद एक साथ प्राप्त हो जाएगा, जिसके बाद आपकी कोई भी मनोकामना होगी वह एक ही दिन के उपाय से पूरी हो जाएगी। आपके जीवन में धन की वृद्धि होगी, आपका भाग्य आपका साथ देना शुरू कर देगा, आपके घर की बरकत होगी और आने वाला समय आपके लिए कई खुशखबरी लेकर आएगा। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बना रहे, माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस साल आप करोड़पति बन जाएं और भगवान विष्णु जी की कृपा से आपका भाग्य हमेशा आपका साथ दे, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो करके इस पूर्णिमा तिथि के दिन आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट की रिप्लाई में बता देंगे। और दोस्तों, इस वीडियो को आप जितने लोगों तक पहुंचा सकते हैं उतने लोगों तक पहुंचा दीजिए ताकि लोगों का भला हो सके। भगवत गीता में लिखा हुआ है कि अगर आप लोगों का भला करेंगे तो देवी देवताओं का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। इसीलिए इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितने लोगों तक इस वीडियो को पहुंचा सकते हैं उतने लोगों तक पहुंचा दीजिए। सबसे पहला उपाय है शुक्र ग्रह का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, अगर आप शुक्र ग्रह के बारे में नहीं जानते हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर किसी व्यक्ति का शुक्र ग्रह उसका साथ देता है तो वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है। वह व्यक्ति धन संबंधित जो भी निर्णय लेता है उस निर्णय से उसको फायदा पहुंचता है और शुक्र ग्रह का नियंत्रण माता लक्ष्मी जी के हाथों में होता है। तो सिर्फ आपको इस पूर्णिमा तिथि के दिन रात में अच्छी तरीके से नहा लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है वहां पर आपको जाना है। पूजा घर पर माता लक्ष्मी जी की कला चित्र होनी चाहिए। आपको दो एक रुपए के सिक्के अपने हाथ में पकड़ना है। सबसे पहले पूजा घर पर आपको एक घी का दीपक जलाना है।
दो सिक्कों को अपने हाथ में पकड़ने के बाद माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप आप ग्यारह बार करना है, क्योंकि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी को ग्यारह नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। अब दो सिक्कों में एक सिक्के को आपको अपने पर्स में रख लेना है, बस पर्स आपका चमड़े का नहीं होना चाहिए। और दूसरे सिक्के को ले जाकर अपनी अलमारी में तिजोरी में दक्षिण दिशा में रख देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस पूर्णिमा तिथि की रात्रि को कर लिया तो आपका शुक्र ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा। आप धन संबंधित जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहेगा। और मानकर चलिए दोस्तों, फिर आने वाले समय में आपको किसी भी प्रकार के आर्थिक कष्ट, आर्थिक परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस उपाय के बारे में हमने आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार बताया है। दोस्तों, आपको बता दें, शास्त्रों में, वेद पुराण में साफ साफ वर्णित है कि आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान विष्णु जी केले के पेड़ में वास करने आते हैं। आपने देखा भी होगा, हमारे हिंदू धर्म में जब भी कोई पूजा पाठ होती है तो उसमें केले के पेड़ के पत्तों को लेकर पूजा को शुरू किया जाता है, क्योंकि दोस्तों, केले का पेड़ हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही पूजनीय पेड़ माना जाता है। और अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, आपके नवग्रह आपका साथ दें, आपके राहुकेतु की दशा अच्छी बनी रहे, तो आपको हम वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं, एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य का नियंत्रण भगवान विष्णु जी के हाथ में होता है। तो सिर्फ आपको यह करना है कि इस आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन शाम होने से पहले आपको एक का सिक्का लेना है और आपके घर के पास कोई भी केले का पेड़ है वहां पर आपको जाना है। इस सिक्के को अपने हाथ में पकड़ना है। आपको केले के पेड़ के सामने ग्यारह बार भगवान विष्णु जी के बीच मंत्र का जाप करना है। बीज मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। और इस एक रुपए के सिक्के को आपको केले के पेड़ की जड़ के आसपास कहीं भी गाड़ देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने कर लिया तो मानकर चलिए सदैव आपका भाग्य आपका साथ देगा, आपके नवग्रह आपका साथ देंगे, आपके राहुकेतु की दशा अच्छी हो जाएगी। इस उपाय को करने के बाद आप अपने जीवन में जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। इस उपाय के बारे में ज्योतिष शास्त्र में लिखा हुआ है। दोस्तों, पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार चलना बंद हो गया है। पहले आपके जीवन में धन आ रहा था, अब आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है। आप आर्थिक कष्ट में फंसे हुए हैं। आप लगातार अपने जीवन में धन संबंधित दिक्कतों का सामना करते हुए चले जा रहे हैं, तो समझ जाइए आपके ऊपर कोई ऐसा दोष लग गया है जिसकी वजह से ऐसी परेशानियों का सामना आपको करना पड़ रहा है। तो सिर्फ आपको यह करना है कि इस आषाढ़ पूर्णिमा तिथि के दिन रात्रि में अच्छी तरीके से आपको नहा लेना है। आपके घर का जो भी पूजा घर है, जहां भी माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी है, वहां पर आपको जाना है। आपको एक लाल कपड़ा बिछाना है।
लाल कपड़े पर आपको एक चांदी का सिक्का रखना है जिसमें माता लक्ष्मी जी की कला चित्र बनी हो। अगर चांदी का सिक्का नहीं है तो आप एक रुपए का सिक्का ही रख सकते हैं, बस एक रुपए का सिक्का कटाफटा नहीं होना चाहिए। इस कपड़े को मौली धागे से आपको बांध लेना है। इस पोटली को अपने हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप 11 बार आपको करना है। बीज मंत्र कहीं पर लिख लीजिए, ओम श्रीम श्रेया नमः। हम फिर से रिपीट कर देते हैं दोस्तों, ओम श्रीम श्रेया नमः। इस बीज मंत्र का जाप करने के बाद इस पोटली को आपको ले जाना है अपने घर की अलमारी में, तिजोरी में, जहां पर आप अपना पैसा रुपया रखते हैं वहां पर रख देना है। और अगर आप व्यापारी हैं तो अपने व्यापार स्थान पर जहां आप अपना पैसा रुपया रखते हैं वहां पर आपको ले जाकर के रख देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस पूर्णिमा तिथि के दिन कर लिया तो जो भी आपके ऊपर दोष है वह या पोटली खत्म कर देगी। यह पोटली माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगी, जिसके बाद पूरे साल आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। इस उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा। और एक बात को समझ लीजिए दोस्तों, अगर माता लक्ष्मी जी किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दें तो उस व्यक्ति को करोड़पति बनते हुए ज्यादा समय नहीं लगता है। यह उपाय करना मत भूलिएगा। और दोस्तों, अगर आप माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त हैं तो तुरंत ही कमेंट बॉक्स में लिख दें माता लक्ष्मी जी की जय। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए।